आज हम पढ़ेंगे कक्षा छठी का पांचवा चैप्टर, जिसका नाम है पदार्थों का पृथक्करण। सबसे पहले हम जानते हैं मिश्रण क्या होते हैं। एक या अधिक पदार्थ जब मिल जाते हैं आपस में तो उसको हम मिश्रण कहते हैं। जैसे मिट्टी और लोहे का मिश्रण, गेहूँ और भूसे का मिश्रण, चाय में चाय पत्ती, चीनी, पानी, दूध आदि का मिश्रण, दाल में कंकड़ का मिश्रण, ये सभी के सभी मिश्रण कहलाते हैं। इस चैप्टर में हम इन मिश्रण इन मिश्रणों से पदार्थों को अलग करना सीखेंगे। इसके लिए हम अलग-अलग विधियों का प्रयोग करेंगे, जैसे हस्तचयन, छानना, थ्रेसिंग आदि। देखिए, पृथक्करण की विधियों को जानते हैं। हमारे पास एक से अधिक विधियां हैं अलग-अलग पदार्थों को पृथक करने की। वो निर्भर करता है कि हमें किस पदार्थ को पृथक करना है। सबसे पहला है हस्तचयन, उसके बाद है थ्रेसिंग, फिर निष्पावन, उसके बाद चालन, अवसादन, निस्तारण तथा निस्यंदन, वाष्पन तथा वाष्पन और संघनन। इन सारी विधियों से हम मिश्रण से पदार्थों को अलग-अलग करते हैं। आइए एक-एक करके इन विधियों को जानते हैं। सबसे पहला है हस्तचयन। जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है, इस विधि में पदार्थों को हाथ द्वारा चयन करके अलग किया जाता है, जैसे चावल या दाल से कंकड़ या अन्य पदार्थों को अलग करना। कभी-कभी दाल के अंदर कंकड़ आ जाते हैं तो उनको हम हाथ से चुन के अलग कर सकते हैं। इसी विधि का नाम हस्तचयन है। इसके बाद आता है थ्रेसिंग। इस विधि में फसल से भूसे, फसल में भूसे से फसल और अनाज को अलग किया जाता है, जैसे कि ड्रम पर सूखे धान को फटक कर धान अलग करना। चित्र में देख लीजिए, धान की जब फसल काट ली जाती है तो उससे दाने अलग करने होते हैं और भूसा अलग करना होता है। इसके लिए थ्रेसिंग विधि का इस्तेमाल किया जाता है। इसके लिए एक ड्राम रखकर, ड्रम रखकर उसके ऊपर हम उन जो धान होता है उसको हम इसके ऊपर जब फटकेंगे तो धान अलग हो जाएगा, दाने अलग हो जाएंगे या अनाज अलग हो जाएगा और भूसा अलग रह जाएगा। ठीक है। इसके अलावा थ्रेसिंग के लिए आजकल थ्रेसर मशीन भी आती है। इसके बाद जो विधि है वो है निष्पावन। इस विधि में हवा की मदद से अनाज और को और अच्छे से साफ किया जाता है, जिसमें भारी कण वहीं गिर जाते हैं और हल्के कण हवा की वजह से दूर चले जाते हैं, जैसा कि चित्र में दिखाया गया है। ये आपने अपने घरों में भी देखा होगा, माताओं बहनों को ये करते हुए कि अनाज को और अच्छे से साफ करने के लिए क्या करते हैं, हवा चलती है या फिर पंखा लगा लेते हैं और उनको इस तरह से थोड़ी ऊंचाई से नीचे डालते हैं, तो जो भारी अनाज के दाने हैं वो वहीं गिर जाते हैं। उसमें जो भूसा है, जो कुछ अनुपयोगी चीज़ें हैं वो हवा में उड़ के दूर चली जाती हैं। इस विधि का नाम निष्पावन है। इसके बाद है चालन। चालन का अर्थ होता है छानना। इस विधि में मिश्रण को चालनी की मदद से छान कर अलग किया जाता है। जैसे हम चाय को छान के अलग करते हैं, जैसे बजरी से कंकड़ अलग करना, चाय को छानना आदि। ये सारे के सारे जो हैं इनको हम चालन विधि कहते हैं। इसमें छलनी की मदद से हम छानते हैं किसी चीज़ को, इसको हम चालन कहते हैं। जैसे <clears throat> रोटी बनाते वक्त आटे को छाना जाता है, चाय बनाई तो चाय पत्ती को छान के अलग किया जाता है, रोड़ी बजरी से कंकड़ अलग किए जाते हैं। इस विधि का नाम चालन विधि है। इसके बाद एक विधि है अवसादन, निस्तारण एवं निस्यंदन। देखिए अवसादन को समझते हैं सबसे पहले। गंदे पानी को थोड़ी देर रखने पर उसमें जो भारी गंदगी होती है वो नीचे जमा हो जाती है। इस विधि को हम अवसादन कहते हैं। वहीं जब अवसादन कर लिया तो उसके ऊपर वाले पानी को अलग डाल लेना और नीचे वाले पानी को वहीं रहने देना, इसको हम निस्तारण कहते हैं। वहीं आखिरी है निस्यंदन। निस्यंदन का अर्थ होता है जो निस्तारित पानी है उसको फिल्टर कागज़ की मदद से छानना जो है वो निस्यंदन कहलाता है। देखिए इनकी चित्र के माध्यम से देखते हैं इनको। सबसे पहले सबसे पहले वाले चित्र में यहाँ पर जो थोड़ा धुंधला दिख रहा है, इस चित्र में पानी के अंदर गंदगी जमा है। उसको थोड़ी देर रखने के बाद जो भारी गंदगी है वो नीचे बैठ जाती है और पानी हल्का होने के बजाय ऊपर रह जाता है और गंदगी जो है वो नीचे है। फिर इसको हम अलग से निकाल लेते हैं। देख लीजिए ऊपर ऊपर का जो पानी है उसको हम निकाल के दूसरे बर्तन में डाल देते हैं। इसको हम निस्तारण कहते हैं। इस वाले पार्ट को, जो पहला वाला पार्ट है कि गंदगी नीचे बैठ गई, उसको हम अवसादन कहते हैं। फिर जो हमने पानी निकाला था निस्तारण करने के बाद, उसको अगर फिल्टर पेपर की मदद से छान लें तो उसको हम निस्यंदन कहते हैं। इस तरह से हम पानी को साफ कर सकते हैं। इसके बाद हमारे पास जो विधि है वो है वाष्पन। जो पदार्थ आपस में घुल जाते हैं उन्हें अलग करने के लिए वाष्पन विधि का प्रयोग करते हैं। जैसे पानी में चीनी घुल जाती है, पानी में नमक घुल जाता है, तो उसको अलग करने के लिए हम वाष्पन विधि का प्रयोग करते हैं। इस विधि में क्या करते हैं, जैसे मान लो पानी और नमक का मिश्रण है, उसको गर्म करेंगे, पानी वाष्पित होके उड़ जाएगा और लास्ट में हमारे पास केवल नमक बचेगा। इस विधि को के लिए हम पानी और नमक के घोल को अलग करते हैं। इसी विधि द्वारा समुद्र के पानी से नमक प्राप्त किया जाता है। समुद्र के पानी से नमक प्राप्त करने के लिए समुद्र का पानी खेतों में इकट्ठा कर लिया जाता है और वहाँ पर वो सूर्य के प्रकाश और रोशनी से वाष्पित होके उड़ जाता है और लास्ट में वहाँ पे नमक बच जाता है। इस विधि को हम वाष्पत वाष्पन विधि कहते हैं।
उसके बाद है वाष्पन और संघनन। देखिए, वाष्पन विधि में एक नुकसान हो रहा था कि जो पानी था वो पानी उड़ के ख़त्म हो जा रहा था, लेकिन अगर मुझे, मेरे पास ऐसे मिश्रण है जिसमें मुझे दोनों की दोनों चीज़ों की आवश्यकता है, मुझे पानी भी चाहिए और मुझे नमक भी चाहिए, तब मैं क्या करूँगा, तब मेरे पास जो विधि है वो है वाष्पन और संघनन। इसमें दो घुलनशील पदार्थों को अलग किया जाता है। इसका फ़ायदा यह है कि इसमें पानी या दूसरे पदार्थ की हानि नहीं होती, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया। इसमें बनने वाले जो वाष्प हैं, जैसे गर्म किया जाएगा वाष्प बनेगा, उस वाष्प को ठंडा करके वापस पानी बना के अलग कर लिया जाएगा और जो नमक या जो भी वस्तु हमें दूसरी वाली निकालनी है वो उसको अलग कर लिया जाएगा। ये जो वाष्प को ठंडा करने की जो प्रक्रिया है इसको हम संघनन कहते हैं। इसको एक चित्र के माध्यम से समझते हैं। देखिए, हमारे पास एक केतली है, केतली के नीचे गैस चली हुई है तो वाष्प बन रहा है पानी। जो वाष्प बन रहा है उसको एक पतीला है, पतीले का ढक्कन, उस ढक्कन के ऊपर हमने बर्फ़ रखी है तो वाष्प बर्फ़ के साथ संपर्क में आके ठंडा होगा, ठंडा होकर वो पानी बनेगा, उसको हम एक बर्तन में इकट्ठा कर लेंगे। इस विधि को, जो ये वाष्प ठंडा करके पानी बनाने की जो प्रक्रिया है, यही प्रक्रिया को हम संघनन कहते हैं। जल में किसी पदार्थ की कितनी मात्रा मिलाई जा सकती है? देखिए, एक गिलास में पानी में नमक घोलिए, थोड़ा सा नमक घुलेगा, थोड़ा और डालिए, थोड़ा और घुलेगा, थोड़ा और डालिए, थोड़ा और घुलेगा, और एक समय ऐसा आएगा कि उसके अंदर नमक घुलना बंद हो जाएगा। जब ऐसी सिचुएशन आ जाती है कि उसके अंदर और ज़्यादा वो पदार्थ या नमक नहीं घुल सकता है, तब जो विलयन हमें प्राप्त होता है उसको हम संतृप्त विलयन कहते हैं। संतृप्त विलयन का अर्थ है कि उसके अंदर और पदार्थ जो है, और पदार्थ उसके अंदर नहीं घोला जा सकता, इसे हम संतृप्त विलयन कहते हैं। ठीक है, जैसे कि इसमें चित्र के माध्यम से दिखाया गया है, 100 एम एल पानी में अगर हम नमक डाल रहे हैं और घोल रहे हैं और वो घुलता गया तो वो असंतृप्त होगा, और जैसे ही वो घुलना बंद हो जाएगा, लास्ट में देखिए घुलना बंद हो गया और थोड़ा सा जो नमक है वो नीचे दिखाई दे रहा है, इसका अर्थ है कि ये इसके अंदर और ज़्यादा नहीं घुल रहा है, तब इसको संतृप्त विलयन कहते हैं। अगर और नमक घोलने से घुल जाता है तो वो कहलाएगा असंतृप्त विलयन, असंतृप्त विलयन। और अगर और ज़्यादा घोलने से वो नहीं घुल रहा है तब वो कहलाएगा संतृप्त विलयन। यहाँ पे ये हमारा चैप्टर ख़त्म होता है। अगर आपको कुछ समझ में आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सभी का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।